आप जो मेरे पीछे स्कूल देख रहे हैं ए स्कूल का नाम है मनेक जी कूपर एजुकेशन ट्रस्ट स्कूल दोस्तो ये वही स्कूल है जिस स्कूल में दिविया भारती पढ़ती थी ये वही स्कूल है जिसमें दिविया भारती का बचपन की पढ़ाई हुई है दोस्तों ये स्कूल जो आप देख रहे हो ये बिल्डिंग वही पुरानी बिल्डिंग है जिसमें दिविया भारती जहां से पढ़ के निकली है दोस्तो जिस टाइम पर दिव्या भारती इसमें पढ़ रही थी तो जो थ्री डियर्ट्स के एक्टर हैं जिनका नाम सर्मन जोसी है और फरान अक्तर वो भी यहीं से पढ़े हैं दोस्तो मैं वर्सोवा बिच पर खड़ा हुँ और ये वर्सोवा का एरिया दिव्या भारती जी से जुड़ा हुआ है और वर्सोवा में वो बिल्डिंग है जहां पर वो रहती थी जिसका नाम है तुलसी अपार्टमेंट और ये है वर्सोवा की बिश्ट जहां पर बहुत सारे लोग घुमने आते हैं दोस्तो आज संडे का दिन है और संडे के दिन मैंने सोचा कि आपको मैं वो लोकेशन दिखा दूँ जहां पर दिव्या भारती जी अपने बच्पन में पढ़ती थी तो दोस्तो थ्री इडियेट्स में जो एक्टर हैं जिनका नाम है सर्मन जोसी जो अक्से आमीर खांग के साथ भी काम कर चुके हैं और बहुत सारी फिल्मों में काम कर चुके हैं तो वो उनके classmate थे, एक photo है दोस्तों जिसमें वो तीनों हैं, फरान अक्तर हैं, सर्मन जोसी हैं और दिव्या भारती जी हैं, दिव्या भारती जी टीचर के साथ बैठी हैं, वो उनके school time का photo है, वो school दिखा दूँगा जिसमें दिव्या भारती जी पढ़के निकली हैं, तो दोस्तों मैं उम्मीद गरता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, जहां पर मैं आपको दिव्या भारती जी का school दिखाने जा रहा हूँ, एक्टर तो दोस्तों बहुत हैं दिखाने के लिए कोन कहां पर पढ़ा है, लेकिन दिव्या भारती जी की एक अलगी बात ह वो 19 साल की उमर में ये दुनिया को छोड़के जा चुकी हैं, और इतनी सी कम उमर में उन्होंने बहुत काम किया है, बहुत फिल्में बनाई हैं, बहुत सोंग बनाई हैं, और वो सारी फिल्में उनकी हिट हैं, सारे सोंग उनके हिट हैं, मैंने सोचा ऐसा, मैंने चाहा ऐस कि मैं आपको वो इस्कूल दिखाओं तो इस्कूल देश्तों उनका जुहू में है अब मैं वर्सोवा बिच से बाइक उठा के बस वो इस्कूल पर जाओंगा और वो इस्कूल आपको दिखाओंगा जहां पर वो पढ़ती थी दोस्तों हम पहुच चुके हैं दिव्या भारती जी के स्कूल पर दोस्तों यह जो आप सामने बिल्डिंग देख रहे हो यह वही बिल्डिंग है जिस बिल्डिंग में 1970 के टाइम पर वो पढ़ती थी 1974 में उनका जनम हुआ था उसके बाद सर्मन जोसी और दिव्या भारती वो इसी स्कूल में क्लासमेट थे हां पर पढ़ाई साथ में किये तो दोस्तों यह एरिया जो है सांता गुरुस का एरिया पढ़ जाता है जुहू के बाजू में और जुहू में वर्सोवा में दिव्या भारती जी रहती थी अब जब उनक करीब मैं मान सकता हूँ कि अगर वो 80 का टाइम था और राश्टू तो 40 साल पहले मैं बोलूँगा 40 या 38 साल पहले मैं बोल सकता हूँ कि 40 साल पहले इस गलियों में आती थी दिव्या आप स्कूल देख सकते हो यह वही स्कूल है जहां पर दिव्या भारती जी पढ़ती थी दोस्तों जब वह स्कूल टाइम था उनका तो जो सर्मन जो सी एक्टर है वो उनके क्लासमेंट थे दोस्तों एक फोटो उन्होंने सेर के अता सर्मन जोसी ने जिसमें दिव्या भारती जी है और फरान अक्तर है और वो सर्मन जोसी खूद है वहाँ पर सर्कल पर भी आप देख सकते हो यह जो लड़की के फोटो पर सर्कल देख रहे हो वो टीचर के बाजू में बैठी है तो यह वही लड़की है जो हमारी सबकी फैवरेट हैं जिनका नाम दिव्या भारति जी है जो बहुती कम उमर में हम सबको और इस बोलिवुड की दुनिया को और इस पूरी दुनिया को ही छोड़ के हमारे बीच से जा चुकी है दोस्तो तो आपको ये इस्कूल उनकी याद दिलाता होगा ये इस्कूल से आप आपको ऐसा लग रहा होगा कि यार वो वक्त था जिस वक्त वो यहां पर पढ़ने आती होंगी अब सब दोर बद्ध कर लगाव है और उनकी हर चीज दिखाने को मेरा आपको दिल करता है और मैं ऐसे ही धीरे धीरे उनसे जूड़ी हुई चीजे आपको दिखाने का ट्राइ करता रहूंगा दिव्या भारती एक टैलेंटेड एक्टर पढ़के निकली हैं इसी स्कूल में पता नहीं कितने टीचर आज भी होंगे जो यहां पर पढ़ाते होंगे लेकिन दिव्या भारती जी अपना पूरी दुनिया में नाम बनाके और इस दुनिया को छोड़के जा चुकी हैं दोस्तो तो चलिए मैं वीडियो का बस अभी यहां से मैं यहां से निकलता हूँ आपको मैं यह स्कूल दिखाने आया था यह जुहूबिच के पास में ही है और यह स्कूल आप देख सकते हो यह वही स्कूल है जहां से दिव्या भारती जी पढ़के निकली है यह वही स्कूल है जहां पर दिव्या भारती ने अपने बच्पन की पढ़ाई की है दोस्तों यही वो इस स्कूल में आज़ भी ना जाने कितने टीचर होंगे जो उनको पढ़ाए होंगे दोस्तों मैं किसी से बात करूँगा अगर मेरी पहचान में कॉन्टेक्ट में कोई टीचर मिले तो उनका एक इन्टर्वीउ होगा मेरे चैनल पर दोस्तों ये स्कूल आपको कैसा लगा जहांपर दिव्या भारती और भी बहुत सारे एक्टर यहां से पढ़के निकले आप मुझे कमेंट करके बताना दोस्तों अभी मेरा घर जाने का टाइम हो चुका है साथ में जा संचित है और पीछे एक मस्क जीप खड़ी है और हम यहां से निकलने की अभी तैयारी में हैं अभी बच चुके हैं एक बच चुका है और अभी हम घर पर जा रहे हैं उसलिए जो दिव्या भारती के चाहने वाले हैं उनके लिए चलिए दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आईगे अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके बताए तब तक के लिए देखते रहे हैं फ़हीं विलोग और अपना खयाल रखे हैं लव यू बाइस